हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो के अंदर हम करने जा रहे हैं JEE से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और वो है AOI, application of integration. Basic idea आपके पास होगा कि एरिया कैसे निकाला जाता है और मैं स्ट्रेट ऑन लेने वाला हूं कुछ टिपिकल क्वेश्चंस जिसको मैंने सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों तरीके से सॉल्व करा हुआ है और ये इस सीरीज का पार्ट वन है। ऐसे ही हम चार चार पांच पांच क्वेश्चंस लेते हुए आगे बढ़ने वाले हैं। तो आइए देर ना करें और जल्दी से क्वेश्चंस में एंटर करते हैं।
आइए सीधा क्वेश्चन पे एंटर करते हैं। ये रहा पहला question. The line x is equal to pi by 4, this is a line parallel to the y-axis, divides the area of the region bounded by y equals to sin x, y equals to cos x and the x-axis. यानी ये एक लाइन है जो अगर मैं अगर एक रफ स्केच बना के देखें तो ये x is equal to zero है और यहाँ से लेके यहाँ तक, ध्यान से देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक बनाना है, यानी x is equal to zero खुद y axis, x is equal to pi by two, एक और line parallel to the x axis और यहाँ x is equal to pi by four। तो साइन और कॉस के एरिया को ये इक्वली डिवाइड कर रहा है with the help of x axis. तो बताइए अगर पहला एरिया जो है मैं ए वन ले लूं और दूसरा एरिया जो है वो ए टू ले लूं, ध्यान से देखिए ए वन और ए टू, तो इनका रेशियो बताना है। तो अगर तो ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पहले से आता है तो, तो आपको आंसर पहले से पता ही होगा। तो मैं इसको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों तरीके से कर दूंगा। सब्जेक्टिव एक्सप्लेन करने के लिए है, वही स्टेप्स आप कम करें, ओरली कर लें तो वो ऑब्जेक्टिव बन जाएगा। तो ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पर साइन एक्स और कॉस एक्स दोनों इक्वल कब होते हैं, जीरो से लेकर पाई बाय टू के अंदर। अगर जीरो से लेकर pi by two first quadrant में देखूं तो बचपन से ये सिखाया जाता है कि 45 एक ऐसी वैल्यू है जहां साइन और कॉस आपस में इक्वल होते हैं। तो ये बात तो समझ में आ रही है। और अब अगर मैं कॉस का ग्राफ बनाता हूँ, मान लो ये वन है, ठीक है, इधर वन है और नीचे मैं माइनस वन लिख देता हूँ, ठीक है, मतलब सिर्फ समझाने के लिए कि माइनस वन है। तो साइन का जो ग्राफ है 45 डिग्री रूट टू पर होता हुआ साइन 90 जो है, साइन का ग्राफ ऐसा जाएगा, देखिए इस तरह से साइन 90 इस तरह से, मतलब आप थोड़ा और छोटा भी बना सकते हो, ये देख लो इस तरह से आ जाएगा। और कॉस का ग्राफ जो है वो इस तरह से आ जाएगा ऐसा, एंड दी एक्स एक्सिस, तो एंड दी एक्स एक्सिस, तो क्योंकि यहां पर एक्स एक्सिस भी दिया हुआ है तो इसीलिए पहला ये जो ए वन है वो ये एरिया हो जाएगा जीरो से लेके 45 तक। और ये कौन सा ग्राफ आ रहा है, ये ग्राफ आ रहा है साइन एक्स का, क्योंकि साइन जीरो जीरो है और साइन 90 जो है वो वन है, ठीक है। और कॉस ठीक उससे उलट, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करता हूँ, देखो अगर आप देख पाओ तो ये एरिया ए टू हो जाएगा। तो ये ए वन एरिया ये है और ए टू एरिया ये है, ठीक है। तो आप बताइए कि क्या इनमें रेशियो क्या होगी। अगर ओरली आपको पता है तो, तो ठीक है, नहीं तो एक बार करके देख लेते हैं। जीरो से लेके फोर्टी फाइव तक हमारे को एरिया निकालना है साइन का, साइन एक्स। तो ये हो जाएगा minus cos x zero to pi by four cos pi by four minus cos zero, cos zero जो होता है वन होता है और ये वन बाय रूट टू होता है, तो आंसर आ जाएगा one minus one over root two, यानी root two minus one over root two. ये ए वन का एरिया आ गया। अब सिमिलरली अब मैं ए टू का एरिया निकालता हूँ और ए टू का एरिया क्या निकलेगा, फोर्टी फाइव से लेके नाइन्टी तक कॉस एक्स। अब कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या है जी, sine x, pi by four से लेके पाई बाय टू तक, sine ninety minus sine forty five, sine ninety one, sine forty five. तो ये देखिए आंसर जो है वो दोनों एरियाज जो हैं वो सेम आ रहे हैं। अगर मैं रेशियो निकालता हूँ दोनों की तो वो ratio one is to one आ रही है। इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन और भी है। अगर यहाँ पर साइन एक्स ना दिया जाता ना, यहाँ पर इस तरह से ये साइन एक्स ना दिया जाता तो फिर मालूम आपको ये एरिया बनता और ये एरिया बनता, यानी कॉस माइनस साइन एक्स, और इधर हो जाता साइन माइनस कॉस 45 से लेके 90 में, तो भी वो दोनों एरियाज बराबर आते हैं। बट फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी, यानी वन इज टू वन। आगे बढ़ते हैं, आइए अब इस दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the area which is bounded by these two parabolas. दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म है पैराबोलास की, दोनों अपवर्ड पैराबोला हैं, and the line y is equal to 2. This is a line parallel to the x-axis, y is equal to y1. तो मोटा मोटी अगर मैं देखूं तो ऐसे ऐसे पैराबोलास बनेंगे शायद, और ये एक लाइन आ जाएगी ऐसे इस तरह से। तो आइए थोड़ा सा इसको एलैबोरेटेड वे में भी करके देखते हैं, और फिर वही बात ऑब्जेक्टिव होगा तो हम जितने भी वर्किंग कम कर सकेंगे, ओरली कर सकेंगे, उनको ओरली करने वाले हैं। तो ध्यान से देखिए, अगर मैं पहले पहली इक्वेशन को लेता हूं तो y is equal to four x square, तो ये बन जाएगा हमारे पास x square is equal to four into one by sixteen into y, x square is equal to four a y. तो इसका जो फोकस हुआ ये अपवर्ड पैराबोला हुआ, और ये फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट को कवर करते हुए y axis के सिमेट्रिक हो गया, और इसमें ए की वैल्यू जो है फोकस के लिए वो आ गई वन बाई सिक्सटीन। अब दूसरे को अगर मैं देखूं तो ये हो गया y equals x square by nine, और इधर मैं देखूं तो x square हो गया नाइन, यानी कि four into nine by four times of y, और यहाँ a की वैल्यू नाइन बाई फोर निकली है।
यानी जो सेकंड वाला पैराबोला है ना वो ज़्यादा वाइड बनेगा। और फिर आगे अगर हम बढ़े, एक मिनट में पेज एंटर कर लेता हूँ, तो यहाँ तक तो समझ में आ गई बात कि सेकंड वाला पैराबोला इधर बनेगा क्योंकि उसका फोकस दूर है, और पहले वाला फिर इस तरह से बना देते हैं। रफ स्केच ही बनाना है, थोड़ा कर्व होना चाहिए। अगर आप ऑब्जेक्टिव कर रहे हैं तो काफ़ी कुछ ओरली करना पड़ेगा या कोई शीट, वर्किंग शीट पे करना पड़ेगा। अब y is equal to 2 है, तो अल्टीमेटली क्योंकि एक्स एक्सिस दी नहीं हुई है, वाई एक्सिस नहीं दी हुई, तो देखा जाए तो एरिया बाउंडेड जो है, अगर एरिया बाउंडेड तो कुछ इस तरह से ही आएगा ना, यही आएगा एरिया बाउंडेड तो, और सिमेट्रिक है, ट्वाइस कर देंगे। तो मैं तो ये मान के चलता हूँ कि अगर मैं वाई एक्सिस पे निकालूं, क्योंकि यहाँ हर जगह 2 है, यहाँ पे कंपोनेंट 2 है, तो 0 से लेके 2 तक मैं एक्स कोऑर्डिनेट निकालता ही नहीं, स्मार्ट वर्क कर लेते हैं। तो ये कर्व 2 था बाहर वाला और ये कर्व 1 है। तो ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पे ड्रॉप करता हूँ, ऊपर से लेके नीचे गिर रहा है ये। अब क्योंकि मैं यहाँ सब कुछ वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में बता रहा हूँ, अगर हम लोग इसे नॉर्मली करते तो हमें एक्स एक्सिस की लिमिट्स लेनी पड़ती और तब एरिया निकल कर आता from this value A to B, from A to B curve above, यानी y to minus y one x के रिस्पेक्ट में within the limits of x axis. But क्योंकि हम यहाँ एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में कर ही नहीं रहे, अब ध्यान से देखिए तो हमने अभी यहाँ हॉरिजॉन्टल लाइंस की बात करी है कि ऊपर से लाइंस ड्रॉप कर रहे हैं और नीचे वाले कर्व पे आ रही है, तो इस समय जो एरिया हो जाएगा वो होगा 0 से लेकर 2 तक, 0 टू 2 कर्व अबव, यानी एक्स के रिस्पेक्ट में लेना पड़ेगा, एक्स को डिपेंडेंट लेना पड़ेगा, second curve minus the first curve, और इनके पॉजिटिव रूट लेते हुए, और ये वाई के रिस्पेक्ट में होगा याद रखिए, और इनके पॉजिटिव रूट लेते हुए हम लोग इनका इंटीग्रेशन कर सकते हैं। अब भाई है तो ये नाइन वाई ना, अगर मैं अब ये देखो तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, root nine y, positive root लेना है, फिर से बोल देता हूँ, और ये रूट में आ जाएगा, रूट तो इस तरह से आ जाएगा। So 3 root y d y, और ऐसी जब फर्स्ट वाले को करोगे तो वो वन बाय फोर का रूट लोगे तो one by two root y d y हो जाएगा। इसमें भी अगर तुम एलसीएम ले लेते हो, एलसीएम लेने के बाद आएगा, एक स्मार्ट वर्क कर लेता है क्योंकि रूट वाई भी कॉमन आ जाएगा, तो 6 माइनस 1 डिवाइडेड बाय 2 और रूट वाई कॉमन आ गया है, ये देखिए इस तरह से आ गया है, तो ये, ये और ये तो कट गया, ये आ गया 5, इंटीग्रेशन करा 3 बाई 2 डिवाइडेड बाय 3 बाई 2 और लिमिट्स आ गई 0 टू 2, ये हो गया 10 बाई 3 Two raise to power three by two minus zero, तो ये तो पता ही है टेन बाई थ्री, और इसको क्या लिख सकते हैं, टू का क्यूब और फिर वन बाई टू, यानी ये हो गया एट, एट का रूट। तो ये आंसर आना चाहिए ten by three two root two, यानी twenty root two by three square units. तो ऑप्शन अगर हम चेक करें, क्या ये कोई ऑप्शन है twenty root two by three, तो ये ऑप्शन नंबर डी पर जा रहा है हमारा। अच्छा क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। आइए अब हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन क्या है, the area bounded by the curves. ये कौन सा कर्व है, ये है एक सेमी सर्कल और इस सर्कल का सेंटर है जीरो जीरो, रेडियस है root five and the mod function, और जिसका चेंज पॉइंट है वन, यानी वी शेप ग्राफ है और चेंज पॉइंट यहाँ यानी वन पे चेंज होगा ये। सो, मोटा मोटी अगर मैं ध्यान से देखूँ तो ऐसा ग्राफ बनने वाला है, पॉजिटिव रूट है इसलिए अबव द एक्स एक्सिस बनेगा और ऐसा बनने वाला है, यहाँ पे ऐसा बनने वाला है ये ग्राफ। ओके, तो ये दो पॉइंट्स हमारे को ढूंढने हैं और अगर ये दो पॉइंट्स हम ढूंढ लेंगे तो फिर क्योंकि ना तो एक्स एक्सिस और ना तो वाई एक्सिस दी हुई है, तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये बाउंडेड एरिया आ रहा है, देखो ध्यान से ये आ रहा है बाउंडेड कर्वेचर, कॉन्केव कर्वेचर एक ही है, तो ये बाउंडेड एरिया आ रहा है, ये हमें फाइंड करना है। तो जल्दी से जरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं ताकि हमारे को पता लग जाए, ठीक है। तो ये है y is equal to under root of, और वो भी मॉड है, स्क्वायरिंग कर लेते हैं, इन दोनों को लेते हैं, स्क्वायरिंग कर लेते हैं। अब स्क्वायरिंग करते ही, होल स्क्वायर करते ही देखो रूट और स्क्वायर तो कट गया। और एक मजे की बात यह है कि जैसी मॉड का स्क्वायर करते हो ना तो फिर मॉड की इंपॉर्टेंस खत्म हो जाती है। फिर से सुन लो, मॉड का स्क्वायर करने से मॉड और स्क्वायर कटते नहीं है, मॉड की इंपॉर्टेंस खत्म हो जाती है। तो ऐसा आ गया। तो जब हम इसे ओपन कर रहे हैं अब, तो यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक दिखाई दे रही है, देखो मैं उधर ले जाता हूँ सब कुछ, two x square minus two x minus four is equal to zero, और अब मैं टू कॉमन ले लूँ अगर, तो x square minus x minus two is equal to zero, जिससे मेरे पास एक्स की दो वैल्यूज आ रही हैं। अगर मैं देखूँ तो टू और माइनस टू एंड वन तो फैक्टर्स आ जाएंगे ना, यूं हो जाएगा, ध्यान से देखो, x minus two into x plus one is equal to zero, तो x is equal to two and x is equal to minus one. और मैं किसी में भी पुट कर लूँ क्योंकि जिसकी डिग्री कम हो, देखो एक ही रूट देगा ना, तो ये पुट करते हैं। तो अगर मैं टू पुट करता हूँ, अगर मैं टू पुट कर रहा हूँ तो मेरे पास आ रहा है वन, टू कॉमा वन, एक आ रहा है ये, और दूसरा कोऑर्डिनेट आ रहा है मेरे पास फोर, तो फोर का रूट हो गया ये, तो ये दूसरा कोऑर्डिनेट आ गया। तो ये कोऑर्डिनेट्स पता लग गए हमारे को अब कि ये कोऑर्डिनेट्स क्या हैं। तो ये हो गया है टू कॉमा वन, और यहाँ पर क्या था minus one comma two, minus one comma, ये हो गया माइनस वन कॉमा टू, ये जीरो है। तो अब अगर मैं बाउंडेड एरिया निकालूं तो बाउंडेड एरिया क्या आएगा, ध्यान से देखो। अगर मैं सर्कल से ड्रॉप कर रहा हूँ वर्टिकल लाइंस तो ये हमेशा मॉड फंक्शन पे गिर रही हैं। तो ये आ जाएगा माइनस वन से लेकर टू तक, and then subtracting mod function minus में होगा एक्स माइनस वन, क्योंकि चेंज पॉइंट यहाँ से यहाँ तक है, और फिर एक बार सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा और इस बार वन से लेकर टू तक करना पड़ेगा एक्स माइनस वन को। ये है मोटा मोटी सारी कहानी। अब इंटीग्रेट करते हैं जरा जल्दी जल्दी से, ठीक है। तो ये माइनस माइनस हो जाएगा यहाँ प्लस, ये ध्यान रख लेना। तो मैं तीनों को इसको आई वन ले लेता हूँ, प्लस में इसको आई टू ले लेता हूँ, माइनस में इसको आई थ्री ले लेता हूँ, याद रख लेना, ठीक है। तो आ जाओ पहले आई वन कर लेते हैं जल्दी से। आई वन क्या है, माइनस वन से लेके टू तक under root of five minus x square. तो ये फॉर्मूला बनेगा under root of a square minus x square का, जो कि आना ही चाहिए आपको। तो ये हो जाता है x by two under root of a square minus x square plus a square by two, और ए स्क्वायर पूरे का पूरा क्या है जी five, sine inverse of x over a, a जो है वो ये हो गया, और लिमिट मैंने डाल दी माइनस वन से लेकर टू तक। You should be very fast in the exam, just see what I am doing. ये देख लो बच्चों, ऐसा आ गया। आते हैं ये सारे के सारे क्वेश्चन, बहुत ज़रूरी क्वेश्चन हैं भाई ये। And what is sine inverse of minus theta. Inverse भी बहुत अच्छे से करते रहना, इनवर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है एंट्रेंसेस के लिए, ठीक है। और ये five by two sine inverse of two by root five, और यहाँ से क्या आ गया, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, और ये रूट फोर टू, और ये माइनस बाहर गया, और इस माइनस के साथ ये भी क्या हो गया प्लस, तो ये हो गया five by two sine inverse of one by root five. तो मोटा मोटी हमारे पास आ गया यहाँ वन, यहाँ वन, तो ये हो गया टू, और यहाँ five by two common sine inverse of ये देखो ये आ गया हमारे पास कुछ ऐसा, ठीक है। अब आई टू पे चलते हैं। आई टू हमें याद है एक्स माइनस वन का Integration था, होल स्क्वायर बाय टू, मैंने डायरेक्ट Integration कर दिया, और ये था माइनस वन से लेके वन तक, वन बाय टू, ऊपर अपर लिमिट डाली जीरो हो गया, लोअर लिमिट डाली तो ये बन गया माइनस टू का स्क्वायर यानी फोर, और बाहर एक और माइनस रहेगा, ध्यान रख लेना, तो ये हो गया माइनस टू, ठीक है। अब I three पे आते हैं। I three आपको याद है, ये रहा I three, लेकिन इसके आगे माइनस लगा हुआ है इसलिए चिंता नहीं करनी, ये माइनस यहां है, तो हम I three का Integration करेंगे वन से लेकर टू तक। तो I three का Integration हो गया वन से लेकर टू तक, मैंने डायरेक्ट Integration कर लिया है क्योंकि बेस लीनियर है, अलजेब्रिक है, डायरेक्ट Integration हो सकता है। ये ट्रिक याद रख लेना, इससे टाइम बहुत बच जाता है। ई जीरो हो गया, तो यहां पर आ गया हमारे पास वन बाय टू। तो अगर मैं अब यहां लिखूं टू प्लस, याद है आपको वन बाय रूट फाइव था, फाइव बाय टू था, sorry, five by two sine inverse of two over root five plus sine inverse of one over root five. फिर ये था प्लस में, जबकि आंसर आ रहा था इसका माइनस टू, और ये माइनस वन बाई टू, ये है, ऐसा है ना। तो ये टू और ये टू तो कट गया भाई, ये रहेगा माइनस वन बाई टू। इसका क्या करें? अब वैसे तो आपको याद होना चाहिए, आपने इतना सारा पढ़ाई करी है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री की कि ये क्या है। अब इसमें मैं एक ट्रिक अगर आपको लगा के दूं कि sine inverse of two by five को मैं थीटा पुट कर लेता हूं, ठीक है। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या हो गई, टू बाई रूट फाइव। याद है ऐसे सिखाते हैं कि भाई यार ये रेशियो है तो रेशियो को आप लैम्डा के साथ इंडिकेट करो, बट क्योंकि ऑब्जेक्टिव पेपर है कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये टू हो गया, हाँ हाइपोटेन्यूज रूट फाइव हो गई, तो ये हो जाएगा under root of five minus four यानी वन, ये वन हो गया। तो यहाँ से अगर मैं कॉस थीटा की वैल्यू निकालूं तो कॉस थीटा बन गया वन बाई रूट फाइव और थीटा बन गया cos inverse of one over root five. मैं रूट ठीक से नहीं लिख पा रहा हूँ, तुम समझ जाओ। तो इस चीज को मैं रिप्लेस कर सकता हूँ, ये डायरेक्टली भी पता होना चाहिए, इसको ओरली भी कर सकते हो। तो अगर मैं इसको चेंज करता हूँ तो यहाँ लिखेंगे, अब आपको समझ में आ गया कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। जैसे ही ये cos inverse of one by root five हो गया और यहाँ साथ में क्या पड़ा हुआ है sine inverse of one by root five, ये कितना होता है भाई साहब, ये होता है पाई बाय टू, है ना, फॉर्मूला होता है। तो ये हो गया फाइव पाई बाय फोर, क्योंकि ये टू और ये पूरे का पूरा pi by two minus one by two. तो चेक कर लो जरा आंसर इसमें से कुछ है, Five pi by four minus one by two, five pi by four minus one by two याद रख लेना भैया। फाइव पाई बाय फोर ये आ रहा है, ऑप्शन बी आ रहा है, क्लियरली ऑप्शन बी आ रहा है, ये देख लो। बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये इसके, और इस तरह के क्वेश्चन अगर ये नहीं भी आएगा तो इसके सिमिलर क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।
I am sure आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। बच्चों पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।